कैमरा ठीक कर दीजिए महाराज। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 16 में एक्सचेंज डिफरेंस को भी हम पार्ट मानते हैं, पार्ट ऑफ बोरोइंग कॉस्ट। ये एक्सचेंज डिफरेंस किस नेचर का होना चाहिए? In the nature of gain या in the nature of loss? In the nature of loss होना चाहिए, तो ये उसका पार्ट माना जाता है। कितना पार्ट माना जाता है? तो ये हमने कॉन्सेप्टली भी पढ़ा कि हम अपने पास जो कॉस्ट ऑफ लोकल बोरिंग है, जो कॉस्ट ऑफ लोकल बोरिंग है उससे ज्यादा ना हो, तो जो आपकी एक्चुअल में फॉरेन की बोरिंग कॉस्ट थी हम उसमें एक्सचेंज डिफरेंस को ऐड कर देते हैं। ये एक्सचेंज डिफरेंस को हम ऐड कर देते हैं जि-, जिससे कि cost of local borrowing exceed ना कर जाए। अगर उससे ज्यादा की कोई कॉस्ट होगी एक्सचेंज डिफरेंस की तो हम उसे क्या ट्रीट करते हैं? हम उसे ए एस ग्यारह में ट्रीट करते हैं, यानी उसका अकाउंटिंग ए एस इलेवन डील करता है। Up to cost of local borrowing हमारे पास कहाँ जाती है? ये हमारे पास यहाँ आती है। इसको कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला बना दिया था हमने। वो फॉर्मूला क्या था? हमने कहा हम कैलकुलेट कर देंगे लोअर्स। किसका लोअर ले लेंगे? एक्सचेंज डिफरेंस जो आपका एक्चुअल में आ रहा है, या जो आपकी कॉस्ट ऑफ लोकल बोरिंग है जो आपने अनुमान लगाई होगी। जो कैसे लगाई होगी? भाई आपने इतने डॉलर का लोन लिया, जिस दिन लोन लिया उस दिन रेट कितने का था बिगिनिंग में, इनटू रेट इंडिया में क्या पड़ता है। ध्यान देना कौन से रेट से आप कन्वर्ट करते हो लोन का अमाउंट, बिगिनिंग के अमाउंट से कन्वर्ट करते हो। इसके अंदर आप माइनस कर देते हो कॉस्ट ऑफ फॉरेन बोरोइंग। तो ये कैसे निकालोगे? जो भी आपका लोन था मल्टीप्लाई कर दोगे, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था कौन सा, फॉरेन का, मल्टीप्लाइड बाय इंटरेस्ट कब लग रहा है, इंटरेस्ट लास्ट डेट लग रहा है तो आप लास्ट डेट का रेट ले लेते हो। <clears throat> ये हमने अपने पास ले लिया। तो इससे क्या निकलाएगी? इससे निकलाएगा अमाउंट जो कि आपको अल्टीमेटली लोअर लेना है। यहाँ लास्ट डेट की जगह क्या एवरेज रेट भी लिया जा सकता है? तो आपके पास एवरेज रेट भी ऑल्टरनेटिव है, यानी उसे भी लिया जा सकता है। <clears throat> बट हम लोग अपने पास लास्ट डेट लगाएंगे क्योंकि हमारे को जानकारी नहीं है कि किस डेट को इंटरेस्ट लग रहा है, तो हम मानते हैं लास्ट डेट को इंटरेस्ट लग रहा है। ईडी कैसे निकालेंगे? ईडी हमने ले लिया लोन, मल्टीप्लाई कर देंगे जो आपका क्लोजिंग रेट है, माइनस कर देंगे ओपनिंग रेट, तो क्या निकलाएगा आपका हमारे पास एक्सचेंज आएगा। इन दोनों का जो भी लोअर होगा, this is treated as borrowing cost and this borrowing cost is dealt by AS तीन। और जो एक्सेस बोरोइंग कॉस्ट है, जो बाकी की एक्सेस अमाउंट है, एक्सेस ईडी <clears throat> है, is dealt by ए एस इलेवन, वो ए एस इलेवन डील करेगा अपने पास। तो ये मेरा एक बचा हुआ एक वीडियो था जो मुझे आपके साथ तैयार करना था, ये मैंने तैयार कर दिया। इस पर दो क्वेश्चन मैं आपके साथ कराना चाहता हूँ जो कि आप मुझसे कह रहे हैं करवाने के लिए। वो कौन से क्वेश्चन है फटाफट से बताओ। ए एस ग्यारह में थे वो छपे हुए, उसके नंबर ढूँढने पड़ेंगे मुझको। <clears throat> पच्चीस एंड पैंतीस, क्वेश्चन नंबर पच्चीस एंड पैंतीस। <clears throat> आइए जी मेरे साथ साथ <clears throat> क्वेश्चन नंबर पच्चीस पर। शान बिल्डर्स। <clears throat> अच्छा बच्चा कह रहा है पच्चीसवां सेम है, हम ऑलरेडी क्लास में कर चुके हैं। Okay, this is same as done in class. फिर दूसरा क्वेश्चन है वो कराना। अच्छा ये लाइबोर वाला क्वेश्चन था, वही वाला। <clears throat> एबीसी बिल्डर है borrowed a sum of पंद्रह lakh at the beginning of the year for its residential project at LIBOR plus 4%. The interest is payable at the end of the financial year. At the time of availing loan, the exchange rate was 72 per dollar and rate at the end is 76. If ABC has borrowed the loan in Indian rupees, the pricing would have been 9.5%. Compute the borrowing cost and the exchange difference as per applicable standard. LIBOR is 1%. <clears throat> विवेक कह रहा है ये भी बता दिया था, तो फिर एक बात बताओ, जब सारे बता ही रखे थे तो फिर ये क्यों कहा कि क्वेरी है, क्वेरी है, क्वेरी है? क्वेश्चन कराओ तो तुम्हारे को लग रहा है क्यों करा रहे हैं। ये प्रिंट ले लिया? का प्रिंट नहीं लिया होगा। हेमंत कह रहा है जी कि क्वालिटी में प्रॉब्लम आ रही है। बेटा वो इंटरनेट का आपके यहाँ लोकल होगा, मेरे एंड से ठीक चल रहा है, अगर होता ना तो सारे बच्चे बोलते। ओके खत्म बेटा खत्म, मुझको तो समझ ही नहीं आ रही क्या पूछा तुमने मुझसे, तो कुछ पूछने वाला था ही नहीं इसमें। <clears throat> सारे बच्चे बताओ क्वेश्चन 35 में ईडी डेल्ट बाय एएस 16 कितना होगा, मुझे बताओगे? एक्चुअल ईडी है कितना, थप्पड़ कितने का पड़ा? तो आपने कितने डॉलर का लोन लिया? 15 लाख का। क्लोजिंग रेट बताओ कितने का है? 76 का। पहले कितने का रेट था? 72 का। तो थप्पड़ कितने का पड़ा? <clears throat> 60 लैक्स का। ओ माय गॉड। नंबर दो, हमारी कॉस्ट ऑफ लोकल बोरिंग, अगर हम इंडिया से ही बोरो कर लेते तो हमारे को क्या पड़ता? 15 लाख मल्टीप्लाइड बाय इंडिया से लोन लेते 72 पर, तो हमारे पास कितना इंटरेस्ट पड़ता मुझे फटाफट से बताओ। इंडिया का रेट ऑफ इंटरेस्ट है साढ़े नौ परसेंट।
साढ़े नौ परसेंट। श्लोक ने कहा one zero two sixty thousand, one zero two, ठीक है, <clears throat> ये कॉस्ट आती माइनस हमारी एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट क्या आई है, फॉरेन की बोरिंग कॉस्ट। आपने जो फॉरेन से बोरो किया है पंद्रह लाख डॉलर, तो फॉरेन से बोरो किया तो आपको क्या रेट पड़ा मुझे फटाफट से बताओ। फॉरेन के अंदर रेट कितना पड़ता है, वन परसेंट प्लस चार परसेंट, तो उसने लिखा था लाइबोर प्लस चार परसेंट, तो लाइबोर अगर वन परसेंट है तो प्लस चार परसेंट कर दो, तो क्या कॉस्ट पड़ी आपको, पाँच परसेंट मल्टीप्लाइड बाय, ये ब्याज पड़ेगा last day, last day rate क्या चल रहा है seventy six minus fifty seven lakhs is equal to this minus this करके बताओ forty five sixty. Therefore ED dealt by AS ग्यारह इज फोर्टी फाइव सिक्सटी। तो ED not dealt by AS ग्यारह, आपका साठ लाख का ईडी था ना, फोर्टी फाइव सिक्सटी आपका एएस ग्यारह <clears throat> डेल्ट बाय एएस सोलह ये है, तो not dealt by AS सोलह कितना हो गया, बैलेंस बताओ कितना है, चौदह लाख चालीस हजार। It will be dealt by, बताओ जी ये कौन करेगा, डेल्ट बाय एएस ग्यारह, बस इतना ही सवाल है। अच्छा टोटल बोरिंग कॉस्ट मुझे बताओ, टोटल बोरिंग कॉस्ट, तो फॉरेन की बोरिंग कॉस्ट कितनी है, सत्तावन लाख, और जो एएस सोलह ने डील कर ली, ईडी एज पर एएस सोलह is equal to forty five sixty, तो आपकी बोरिंग कॉस्ट कितनी हो गई, एक सौ दो साठ हजार। ये उसने मांगा हुआ है आपसे, कहता जी बताइए कितनी आ गई कॉस्ट। <clears throat> बस बाकी तो आपने ज्ञान देना है क्योंकि उसने आपसे मांगा हुआ है, तो ज्ञान भी दे देना। <clears throat> चलिए थैंक यू वेरी मच। हाँ अब मैं इसको निखिल कल डिस्कस करूँगा बेटा, मेरे पास स्लाइड दूसरी आ गई ना, अब मैं इ-, इस, इस स्टैंडर्ड के अलावा कहीं और नहीं जाऊँगा। ओके <clears throat> तो आज हम यहीं तक बात करेंगे। सार्थक कह रहा है मेरे को नालायक बोलो, कल होमवर्क ना करके आना तो नालायक भी बोलूँगा और गालियाँ भी दूँगा, ठीक है। आज की क्लास बाय बाय, कल मिलेंगे आपको, ठीक है। <clears throat>